हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बीग फिश ये 2003 की एक बड़ी सी एडवेंचर ड्रामा फैंटेसी मुवे एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ यह जो मुवे है इस मुवे के स्टोरी बहुत ही अजीब हो गरीब है इस मुवे में एक लड़की के फादर मरने वाले होते है अब उसे पता ही नहीं होता कि उसके फादर क्या करते है क्योंकि उसके फादर हमेशा उसे अजीब हो गरीब स्टोरी सुनाते है अपने फादर को जानने के लिए उनकी जो stories होती है इनका वो sense बनाना चाहता है ये जो story है ये अलगी तरह का adventure है इस movie में जो भी सब चीज़े मैं आपको बताऊंगा इसे सिर्फ आप accept कर लीजेगा ये एक story है as a fairy tale आप इसे accept कर सकते हो इसके बाद में इसका क्या significance है ये आपको movie के last में पता चल जाएगा हमागर देखे तो stories क्या होती है stories ये एक सच जो जुट में लिप्टा हुआ होता है इसी तरहीए से आज की भी हमारी एक story है तो चलिए इस beautiful movie को explain करना start करते है movie start होती है और इस story का main character हमें दिखता है इसका नाम है Edward Bloom इसके पूरे life के story हमें इस movie में बताई जाएगी अलग-अलग time period में अलग-अलग story हमें बताएगा movie start होती है तो Ed अपने son को उसकी story बता रहा होता है यह कहता है कि जब मैं यंग था तो एक बड़ा सा fish हमारे गाव में था उसे कोई भी पकड़ नहीं सकता था बहुत सारे लोगों ने बहुत try किया पर कभी भी उसे पकड़ नहीं पाए अगर कोई उसे पकड़ भी लेता तो उसका net फट जाता मैं इस fish को पकड़ने के लिए बहुत ही determined था एक दिन मैंने बहुत ही बड़ा सा rod लाया यह जो rod था इतना strong था तो यह building को भी पकड़ सकता है अब जो यह fish है इसे पकड़ना असान नहीं है कितना भी लालज इसे कुछ भी fish का दे दो फिर भी यह पकड़ में नहीं आने वाला इसे पकड़ने के लिए मेरी जो एक ring थी यह मैंने धाव पर लगा दी थी यह ring जब मैंने पानी में डाली तो एक सेकन में इस fish ने यह पकड़ ली अब हमें स्टोरी बताते हुए यही दिखता है कि यही स्टोरी बच्चे के समर क्याम पर भी इसी एडवर्ड ने बताई है अब इसका जो बेटा है यह बढ़ा हो चुका है इसका नाम वील है वील की आशादी है और इसकी शादी में भी एडवर्ड यही स्टोरी सुनाता है वील इससे एनाय हो जाता है और वो बाहर चला जाता है फिर भी हमें यह स्टोरी कंटिनी होई दिखती है एडवर्ड कहता है कि उस fish का मैंने पीछा किया जब मैंने इसे पकड़ा तो मुझे पता चला कि यह एक मादा है इसके बाद वील हमें कहता है कि इसके बाद मैंने तीन साल मेरे फादर से बात ही नहीं की मैं अपनी मदर को कॉल करता था मदर कह देती थी कि वो बाहर है ऐसे वैसे क्योंकि मुझे उनसे बात ही नहीं करनी थी वील हमसे कहता है कि मेरे और मेरे फादर का जो रिष्टा है यह बहुत ही अलग है हम एक दूसरे को तो जानते है फर भी मुझे बहुत ही stranger महसूस होता है हमेशा अलग-अलग story मुझे वो सुनाते आ रहे है कभी भी actual story मुझे पता नहीं थी विल को लगता है कि उसके father ने कभी भी किसी भी चीज़ के उसे कोई भी सच्चा ही बता ही नहीं है इसी वज़े से वो अपने father से relation नहीं रखना चाहता एक दिन जब वो घर आता है तो उसकी wife उसे कहती है उसके father को stroke आ गया था अब विल घर आ जाता है अब में फिर से Edward अपने son को story बता रहा है यह दिखता है यह story है जब Edward छोटा था वो अपने friend के साथ रात में एक भूतिया बंगले बर गया था वो एक दूसरे में बात करते है कि यहाँ एक witch रहती है इस witch की एक आग क्लास से बनी हुई है कोई भी अगर इस आग में दिखता है तो उसे उसकी date दिख जाती है एड इस पर जादा भी लेव नहीं कर रहाता तो उसके friend उसे कहते है कि जाओ फिर देख कर आओ उसे उकसाते अंदर जाने के लिए एड भी थोड़ा सा डरा हुआ होता है फिर वो अंदर जाता है इस witch से वो मिलता है उसे वो convince कर लेता है उसके friend से वो मिले उसके friend जब इस witch के आख में देखते है तो कैसे मरने वाले है यह सब उन्हें दीख जाता है इसके बाद Edward घर तक इस witch को छोड़ देता है यह इस witch को कहता है कि मरना बहुत ही बुरा हो सकता है अगर आपको मरने के खयाल आगए तो आप सही से जी नहीं पाओगे पर आपको अगर पता होगा कि आप कैसे मरने वाले हो तो बहुत सारी चीज़े आपको पता चल जाएंगी बहुत सारी टाइम में अनमी को लगता है कि अब वो मरने वाला है पर अगर उसे पता होगा कि इस तरह से वो नहीं मरने वाला तो ये बहुत ही एजी हो जाएगा एड फिर देख लिता है कि वो किस तरह से मरने वाला है और उसे ये देख कर सही लगता है कि ये ठीक है, कोई भी उसमें प्रॉल्लम नहीं है इसके बाद नेकसिन में हमें दिखता है कि वो इल घर आ चुका है इसकी वाइब जो है यह अब pregnant है इसके मदर को इसे देखकर बहुत ही खुशी होती है इसकी मदर कहीती है तुम्हेरे फादर कुछ खानी रहे पिस उपर जाकर उन्हें कुछ खिला कराओ यह जब अपने फादर को देखता है तो उसके फादर को पता होता है कि इसकी वाइब प्रेगनेंट है एडोस से कहता है कि अब तुम्हारे लाइफ बहुती सप्राइजेस से भरी होंगी तुम्हारा बच्चा होने वाला है तुम उसे बिगारने के कोशिश करोगे मेरी तरह misleading उसे truth बताओगे और फिर भी वो सही से एक आदमी बन जाएगा तुम जिस तरह से एक अच्छे आदमी बन चुके हो तो मुझे नहीं लगता कि मैं एक bad father था विल थोड़ा सा उसके फादर को खिलाता है और कहता है कि मैं अब या हूँ इसके बाद हम कब मिलेंगे यह मुझे नहीं पता जो stories जो event जिस तरह से हुए थे या आप मुझे उस तरह से बता सकते हो एड इस पर शान्त हो जाता है उसे हो कुछ भी बताने नहीं वाला होता विल फिर disappointed होकर वहाँ से चला जाता है अमने एक सिन में हमें दिखता है कि विल जब छोटा था तो एड उसे और एक story सुना रहा है यह कहता है कि जब मैं छोटा था तो मुझे एक बिमारी हो गई थी मैं जादा ही बढ़ने लग गया था इसे वज़े से मुझे तीन साल तक बेड में रहना पड़ा एक मशिन के साहरे यह जीता था यह इस story में उसे बताता है एड कहता है कि मुझे बहुत वक्त फिर मिला था मैंने सब इंसाइकलोपीडिया पढ़ कर डाली इसे मुझे बता चला कि एक फिश होता है अगर उसे छोटे से बॉल में तुम रखो तो छोटा ही रहेगा और अगर उसे ओशन में छोड़ दो तो तीन चार गुना वो बढ़ सकता है इसी तरह से मुझे भी लगा था मुझे लगा कि अब मैं बड़ा होने वाला हूँ इसी वज़े से मुझे ये सब तकलिफ आ रही है इसके बाद एड कहता है कि जब मैं बड़ा हुआ तो सब के साइज में मैं बहुत ही बड़ा था उनकी जो स्पोर्ट स्टीम थी उसमें वो फर्स्ट आता था हर बार साइन्स कॉम्पिटिशन हो या कोई भी हो इसमें ये फर्स्ट याता था अपने टाउन में आग वगरा लग गए तो इससे वो हेल्प करता था एक दिन इनके टाउन में एक बड़ा सा राक्षस आ गया इसने पुरा खेत खा डाला ये बहुत ही बड़ा इशो हो गया था इस टाउन के मेर ने एक मिटिंग ली इमें सब लोग थे इन लोगों ने कहा था कि अब इस मॉंस्टर को मार देना चाहिए मेर कहता है कि इस चाहर में वाइलेंस नहीं होने दूँगा इड फिर आगे आता है इड कहता है मैं उसे बात कर सकता हूँ कोई भी है काम करने के लिए ready नहीं था पर इड courageous था इड फिर river के पास एक cave में आ जाता है जब ए राक्षस से बात करने लग जाता है तो इस राक्षस की सासों से यह बाहर फेका जाता है एड इस राक्षास सो कहता है कि जब तक तुम बाहर ने आओगे तब तक मैं यहाँ से नहीं जाने वाला यह राक्षास फिर बाहर आ जाता है यह उससे पुछता है कि तुम यहाँ क्यों आये हो एड कहता है कि as a human sacrifice कि तुम मुझे खास होगो इसके लिए मैं आये हो यह तुम नहीं खाने वाला एड उससे समझाता है और कहता है कि तुमआरे सिर्फ size बड़ा है तुम भी हमारे जैसे ही हो क्या तुमने कभी सोचा है कि तुम आरे लिए यह town छोटा सा है अगर तुम बड़े से टाउन में जाओगे तो तुम्हें वो लोग accept कर सकते है एड कहता है कि मैं छोटा सा हूँ पर मेरी जो विल है मुझे कुछ करकर दिखाना है यह बहुत ही बड़ी है मेरे लिए यह भी टाउन बहुत ही छोटा सा ही है मुझे भी सिटी में जाना है हम दोनों साथ चल सकते है यह राक्षस फिर उसे एक फ्रेंड मिल गया है और उसे accept करने वाला शहर भी होगा इसे एक आशा में अब वो रेडी हो जाता है विल को medal दिया जाता है और यह शहर की खीज होती है में उसे कहता है कि जब भी तुम्हें फिर से वापस आना हो तब इस शहर के दर्वाजे तुम्हारे लिए खुले होंगे इसे सब लोग फिर अलविदा करते है यह राक्षस के साथ शहर जाने के लिए चलने लग जाता है अब अगर इस स्टोरी हम देखे तो एड जब छोड़ा था तो उसे एक बिमारी हो गई थी इसी वज़े से उसे तीन साल तक यहां रुकना बढ़ा था पर अपने बेट्डे को अगर उसने ऐसा कहा तो यह बहुत ही जादा डिप्रेसिंग स्टोरी हो जाएगी इसके अलाव अपने बेट्डे को कहता है कि वो बढ़ा होने लग गया था तीन साल तक उसे इंसाइकलोपीडिया पढ़ना अच्छा लगता था तो उसे वो करने के लिए मिला एक पॉजेटिव वर्जन और एक इपिक वर्जन उसे सुनाता है उसके टाउन में एक बड़ा सा राक्षास आ गया था तो उसे निकालने के लिए उसने क्या क्या किया यह अपने सन को बताता है अगर हम इसे रियल लाइफ से कंपेर करें तो राक्षा से एक सिंबॉलिक जेश्चर रिप्रिजन करता है यह राक्षा से यह आउटकास्ट है कोई भी इसे पसंद नहीं करता एडवर्ड जो है यह भी इसे टाउन में यही फिल करता है उसे कुछ बड़ा करना है इसी वज़े से वो सिटी में जाना चाता है यह दोनों फिर फ्रेंड हो गए और यह दोनों सिटी में चले गए अगर रियालिटी में जो हुआ था अपने सन को बता देता तो इसकी इंटेंसिटी नहीं रहती इसका जो मैसेज है यह क्लियर नहीं जाता जैसे मूवी प्रोग्रेस होती रहेगी तो और भी चीज़े में आपको बताता रहूंगा फिर से इस्टोरी अब स्टार्ट हो जाती है और एड हमें राक्षस के साथ दिखता है जब रस्ते से जा रहा होता है तो दो रस्ते ही नहीं दिखते हैं एड राक्षस से कहता है कि मुझे इस रास्ते से जाना है यह एडवेंचर भरा है और बहुत ही डेंजरें से यहां क्या है यह मुझे पता नहीं है तो मुझे धोड़ना है वो राक्षस को बता कर जाता है कि हम फिर से मिलेंगे राक्षस को उस तर बिलिव नहीं होता तो अपनी सब चीजे वो राक्षस को दे देता है वो कहता है कि मेरे लिए जरूर तुम वेट करना एड फिर इस जंगलों से होते होए निकल जाता है इस जंगलों में इसे बहुत सारी डिफिकल्टीज आती है पर इससे हो जोंचता है यह कहता है कि अगर तुम डिफिकल्टीज से नहीं कुजरे तो कुछ अच्छा तुमें कैसे मिल सकता है यह जब यह जंगल पार कर लेता है तो वहाँ एक बहुत ही अच्छा सा टाउन उसे दिख जाता है इस टाउन का नाम है स्पेक्टर वहाँ पर जो लोग होते हैं इसे वेलकम करते हैं यह कहते हैं कि तुम तो बहुत ही जल्दी आ गए हमें लगा था कि तुम बाद में आने वाले हो एड़ और बिलिव नहीं करता कि यह लोग सब उसे जानते हैं यह जो टाउन है यह बहुत ही फिक्शनल है यह कहता है कि हमारे गाव से एक पोईट भी यह आया था यहाँ जो अदमे होता है यह कहता है कि वो अभी भी यही है इस पोईट से मिलने फिर विल जाता है विल इस poet से बुच्छता है कि इतने टाइम तक तु इस टाउन में रहे हो क्या फिर से वापस तुमें गर जाना है ऐसा कभी भी नहीं लगा यह poet कहता है कि यह बहुत ही peaceful है यहां कभी भी जादा गर में नहीं होती कभी भी जादा थंडी नहीं होती यह रहने के लिए बहुत ही perfect town है कवे मैं इसे छोड़ कर नहीं जा सकता यहां रहने के लिए जो सब चीज़े चाहिए इस सब कुछ available है आदमी अगर यहां आ गया तुसे कही भी जाने के कोई भी जरूत नहीं है पर Ed को यह accept नहीं होता Ed एक free spirit होता है यह कहता है कि मुझे पता है कि यह बहुत ही perfect है और फिर भी मुझे सब कुछ चीज़े देखनी है actual life में जो सब adventures है यह मुझे feel करकर देखने है मुझे पता है कि मुझे इस तरह से life मिल नहीं सकते मेरी great भी इस decision को कर सकता हो फिर भी मुझे decision लेना है सब लोग इससे नाराज होते है क्योंकि अब यह वापस जाना चाता है विल सिर्फ 18 साल का है तो उसने अभी life देखी नहीं है यह life देखने के लिए सब एशो आराम छोड़कर वहाँ से निकल पड़ता है जाते वक्त poet उसे help करता है जब यह जंगल में होते है तो poet अपनी कवीता उसे सुना रहा होता है यह जो कवीता होती है यह सिर्फ तीन लाइन्स की होती है यह जो poet है इस town की इस आरामों की जो lifestyle है इसमें घुल मिल चुका है इसी वज़े से यह सही से काम नहीं कर पाता एड जब जा रहा होता है तो उसे एक pond में mermaid भी दिखती है इस mermaid का वो बीचा करता है पर इसे पकड़ नहीं पाता वहाँ पर एक छोटी लड़की आती है यह छोटी लड़की उसे पसंद करती है यह वो कहते थी है एड कहता है कि इस time में में फिर से वापस आऊँगा पर मेरा अब यह time नहीं है जब सही time होगा तो 100% में यहाँ वापस आने वाला हूँ इसके बाद फिर से जंगल में एड गुच जाता है और जब यहाँ से जा रहा होता है तब पेड उसे जकड लेते है यह बहुती डर जाता है उसे लगता है कि अब वो मरने वाला है पर तब उसे याद आ जाता है कि इस तरह से वो नहीं मरने वाला उसकी डेत कैसे होने वाली है यह उसे पता है आप फिर से बुड़ा एड दिखाया गया है और रात में अपनी family के साथ वो dinner करता है जब रात हो जाती है तो उसकी daughter-in-law उसके पास आकर बेट जाती है उसे वो अपनी बच्पन की story सुनाता है वो कहता है कि dream से मुझे पता चल जाता था कि कोई मरने वाला है मुझे पहले पता चला था कि मेरी end मरने वाली है यह मैंने जब मेरे मदर और फादर से कहा तो उन्होंने मुझे पर believe नहीं किया और next दिन सच्पन में मेरी end मर गई कुछ दिनों माद मुझे faces सब ना आया उस मुझे पता चला कि मेरे फादर मरने वाले है मैंने मेरे फादर को यह सब बादी की मेरे फादर ने कहा कि उन्हों कुछ भी नहीं होने वाला पर फिर भी वो रैटर लो चुके थे दूसरे दिन जब वो काम पर गए तो वो डर डर कर ही काम कर रहे थे पुरे दिन में उनकी डेथ होने वाली है इसका वो इंतजार करते रहे पर यह हुआ नहीं अगर हम यहाँ एनलाइज करें तो एड नाजाज वच्चा था यह बहुत यह सिरिस सिच्वेशन होती है बहुत लोग वो इसे एफिक्ट होता है और यह किसे को बता बना भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकता है एड अपनी डॉटर इनलोग को यह बताता है तो इसे एक फणी बना देता है स्टोरीज में छुपा हुआ सच यही इस मूवी का पॉइंट है अब एड उसकी वाइफ से कैसे मिला था यह अपनी डॉटर इनलोग को बता रहा होता है उसे कहता है कि जब राक्षस के साथ मैं सिटी में आ गया तो मैं एक सर्वकस में गया था सर्कस का जो मास्टर था उसने जब इस राक्षस को देखा तो अच्छम भी थो गया इस राक्षस को उसने एक जॉब दे थी इस सरकस में ही एड उसकी वाइफ को देखता है इसे पहली बार में उसे प्यार हो जाता है इसका टाइम यही रूख जाता है इसका नाम वेगरा कुछ भी नहीं जानता तो बहुत ही डिस्टर हो जाता है सरकस का जो मास्टर होता है उसे अपनी प्रावलोम बताता है मास्टर इस लटकी को जानता है पर उसे इसकी information नहीं देने वाला होता मास्टर कहता है कि तुम कुछ काम नहीं करते काम ने तुम बहुत ही अच्छे काम के होंगे पर यह city है, city में तुम इस तरह से नहीं रह सकते तुमारे पास अगर job नहीं होगी तो उसे तुम अच्छी life नहीं दे पाऊगे वो उसे उसका पता नहीं देने वाला होता एड कहता है कि तुम सरकस के master हो तुम मुझे यहाँ job दे सकते हो master कहता है इसे ही मैं किसी को कुछ भी नहीं देता एड फिर बोलता है कि मैं free में काम कर सकता हो मुझे सिर्फ उस लड़की का पता चाहिए master फिर एड से एक deal करता है यह कहता है कि जिस मन तुम मेरे लिए काम करोगे उस मन उस लड़की के बारे में एक चीज़ में तुमें पताऊँगा आवा में दिखता है कि बहुत अजीब हो गरीब यह काम एड करता है एड सरकस में हड भी हो जाता है फिर भी यह काम वो करता रहता था तीन साल गुजर जाते हैं और उस लड़की के बारे में चोटी चोटी बाते उसे पता जल जाती है जैसे कि उसे म्यूजिक पसन है पर यह लड़की कौन है क्या है इसे कुछ भी इसके बारे में पता नहीं होता जब एक दिन अपने मास्टर से मिलने जाता है तो उसके ट्रेलर में एक वुल्फ होता है इस वुल्फ की और एड की फाइट हो जाती है एड एक लकडी लेता है और उसे दूर फिकता है यह जो वुल्फ है यह कुट्टी जैसा हो जाता है यह उस लकडी को फिर से एड के पास लेकर आता है यह जो wolf था, यह अकेला था, एड के साथ इसे खेलना था, इसी वज़े से यह उस पर attack कर रहा था, एड कहता है कि कभी-कभी आपको चीज़े लगती है कि जो बहुत दरावनी है, पर actual में वो आपसे help मांग रहे होते हैं, अगर आप लोग को compassion से treat करोगे, तो वही compassion आपको फ वो कहता देता है, वो कहता है कि वो यूनियर सिटी में है, उसका semester खत्म होने वाला है, जो जल से जल तुम वहाँ चले जाओ, एड बहुत ही खोश हो जाता है, वो भागते बागते यह लड़की जहा रहती है, यहाँ पहुच जाता है, इस लड़की का नाम Sandra है, यह Sandra का डो पर हमारी शादी नहीं हो सकती, तुम जिस टाउन में आये हो, उसी टाउन के एक लड़के से मेरी शादी होने वाली है, विल फिर हमें कहता है, जिस टाउन से बच कर मैं यहाँ आया हुआ था, मेरे रूट से मैं बच रहा था, पर वही मैं फिर से वापस आ चुका हूँ, अगर वो टाउन से नहीं निकलता, तो वो सैंडरा से शादी कर सकता था, एड को फिर रियलाइज होता है कि इतने आसनी से, जिस वारत से वो प्यार करता है, इसे वो जाने नहीं दे सकता, यह फिर उसके क्लास्टरू में उसे प्यार करता है, यह बड़ा से अक्षरों से मे आता है, उसके घर के सामने बहुत सारे फूल वो रख देता है, शैंडरा फिर इस सबसे इंप्रेस्ट हो जाती है, जिस लड़के से सैंडरा की शादी होने वाली है, वह भी वहा आ जाता है, यह विल का बच्कवन का फ्रेंड ही होता है, पर इन दोनों में कभी नहीं जमती विल हमेशा फर्स्ट आता था और यह कभी भी फोकस में नहीं आ पाया, सैंडरा एड से कहती है कि प्लीज इसे मत मारना, एड फिर बहुत मार खाता है, सैंडरा फिर जिससे उसने शादी होने वाली होती है, उससे प्रेक अप कर लेती है, इन दोनों की फिर शादी हो जाती यह फिर अपने स्टोरी में कहता है कि मुझे आर्मी में जाना पड़ा, जो प्रेजिडेंट है, इनका उन्हें आर्डर आया था और जो सब यंग जनरेशन थी, इन सब को मिल्टरी में सर्व करने पड़ने वाला था, इन्हें 3-4 साल वहाँ सर्व करने थे, पर अगर एड इन्हें अलग-अलग मिशन्स ले लिए, जो बहुत ही डेंजरस थे, तो उसे 21 साल सर्व करना पड़ेगा, तो इस तरह के मिशन एड ने लिए, इसी मिशन पर कोरियन लोगों से उसे न्यूकलियर पावर पारण के प्लैंस चिनने थे, यह चिनने के लिए वो एक सरकस पुरा लिये, तो वहाँ दो शोगर्स आ गई, यह दोनों एक दूसरे की बोड़ी से कनेक्टेड थी, यह बहुत ही डर चुकी थी, और इनने सिपायों को बुला लिया, तो एड मर सकता था, एड ने फिर सैंडर की फोटो इने दिखाई, एड कहता है, मेरे वाइप के पास मुझे फिर से जाना है, इन दोनों लड़कियों ने फिर से वहाँ से निकलने के लिए हेल्प की, एड को वापस आने में बहुत जादा टाइम गुजर गया, सैंडर को लगा यह मर चुका है, मिल्टी ने भी यह अनौन्स कर दिया था, पर जब एड वापस आ गया, तो सैं कि उनना बहुत यह अच्छा लगता है, मैं जब भी छुटा था, तो मैरे आसपास वो कभी भी नहीं थे। पर कभी भी वो मेरे आसपास नहीं थे नेक दिन सुभा जब होती है तो विल अपने फादर के बास आता है उसकी जो frustration है कि अपने फादर को नहीं जानता यह सब उने फादर को कहता है यह कहता है कि एक बार last बार मुझे सब को सच बता दो तुम कोन हो यह मुझे जानना है एड कहता है कि जब से मैं बान हुआ हूँ मैं यही हूँ मैं कोई भी अलग आदमी हो यह मैं तुमें नहीं दिखाना जाता एड disappointed होकर वहाँ से चला जाता है विल की मदर उससे कहती है कि तुमारे फादर का जो ससामान है उसे तुम sort कर दो विल स्टोरिज रूम में आता है तो वहाँ बहुत अजीब अजीब चीज़े वह देखता है जब एड छोटा था तो एक मशीन के साहरे वो तीन साल तक रहा था यह action में मशीन एक्जिस्ट करती है यानि कि एड जो सब कह रहा था इसमें कुछ न कुछ तो सच्चा ही थी यह विल को पता होता है फिर से हमें विल की स्टोरी स्टार्ट होए दिखती है विल कहता है कि जब मैं आर्मी से वापस आ गया था तो मेरी life perfect थी मुझे सिर्फ मेरे wife के लिए एक अच्छा सा घर बाई करना था मिल्टरी में जाकर आने के बाद यह सेल्समैन बन गया हमेशा रोड पर ही रहता था एड अडवेंचरस होता है अलग अलग जगा पर जाना उसे अच्छा लगता है तो इसी वज़े से यह जो रोड जॉब है इसके लिए perfect होता है अब हमें दिखता है कि एड बहुत ही अच्छा सेल्समैन बन जाता है इसकी वज़े से इसके बाद बहुत ही अच्छी कार भी आ जाती है एक दिन जब एड टाउन में था और बैंग में आया होगा था तब वहाँ उसका poet friend आ गया जो उस बहुत अच्छे से टाउन में रह रह रहा था एक दूसरे को देखकर बहुत है सप्राइस्ट हो गए एड ने उसे पुछा इतना perfect टाउन छोड़कर तुम वापस कैसे आ गए इस writer ने उसे खा कि तुम जाने के बाद मुझे रियलाइस हुआ कि बाहर भी बहुत सारा एडवेंचर है इसी वज़े से पुरी लाइफ में अब एडवेंचरर की तरह जिना चाता हूँ इसलिए अब मैं ये बैंक लुटने वाला हूँ ये poet फिर गन निकाल लेता है और इस बैंक को लुटता है एड के गाड़ी में वो बैठा हूँ होता है एड को उसने वाल्ड लुटने के लिए बोला हूँ होता है ये जो वाल्ड होता है ये खाली होता है एड फिर poet को समझाता है ये जो city है ये bankrupt हो चुकी है इसी वज़े से इसमें जादा कुछ पैसे नहीं है वो से कहता है कि अगर तुम्हें पैसे ही चाहिए तो बैंक लोटना है सही काम नहीं है तुम्हें अगर सचमुझ में अच्छे पैसे चाहिए होके तुम वाल्स्टेट में जा सकते हो चीज़े वो उसे वाल्स्टेट के बारे में समझाता है यानि कि अगर पैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करेगा तो बहुत ही रीच बन सकता है इसके बाद एड हमें कहता है कि पैसे जब मिलियन डॉलर्स मिले तो उसमें से टेन थाउजन डॉलर्स उसने मुझे दे दिया इस पैसो से मैंने एक बड़ा सा घर बाय कर लिया उसका जो सपना था उसकी वाइफ के लिए घर लेना उसने वो पुरा गर डाला अब अगर हम इस स्टॉरी में देखे तो उस पोईट को एड ने हेल्प की थी फाइनाशल सिचुएशन के लिए उसे क्या करना चाहिए यह उसे गाइड उसने किया था एक सिंपल चीज थी पर जब इसने रॉबर इसमें डाली उसे बहुत ज़्यादा फाइदा हो गया यह सब चीज़े उसमें डाली तो यह बहुत इंटरस्टिन बन गए यह स्टोरी कोई भी भूलने नहीं वाला अब हम फिर से प्रेजन दिखाय जाता है विल अपने फाइदर की सब चीज़े सॉर्ट आउट कर रहा होता है उसे कुछ पेपर्स मिलते है इसमें उसके फाइदर के नाम पर एक बड़ा सा घर है यह उसे पता चलता है उसका शक होता है कि उसके फाइदर का कही अफेर चल रहा था उसे लगता है कि यहाँ जाएगा तो उसे वो औरत मिल जाएगी विर फिर वहाँ विजिट करने के लिए चला जाता है हाउस में जो औरत रह रही है इस औरत को जब हम देखते है तो मुवी के फर्स में हमें जो वीच दिखाई कही थी यह वही औरत है पर यह अभी वीच बनी हुई नहीं है विल उसके घर में आता है उससे गहता है यह मुझे पता है कि तुमारे और फादर में कुछ तो था मेरे फाद बहुत सारी औरतों के साथ फलर्ट करते थे उनके बहुत सारे चक्कर होंगे यह मुझे पता था यह कही थी कि मैं बता सकती हूँ तुमारे फादर और मेरे बीच में क्या relationship थी पर तुमारे मन में जो तुमारे फादर की image है इसे मैं नहीं टुकराना चाहती है विल इसे थोड़ा सा force करता है इसके बाद फिर हमें और एक story यह सुनाती है एक हैती की विल सेल्समैन था तो रोड से वो जा रहा था एक दिन स्टॉम आ गया और वो फिर से स्पेक्टर टाउन में आ गया यह भी टाउन था जो movie के first में हमने देखा था जो बहुत ही perfect टाउन था जब इस टाउन में वो वापस आ गया तो यह टाउन बरबाद हो चुका था यहाँ के लोगों से जब उसने बात की तो उसे पता चला के टाउन bankrupt हो चुका है एड को बहुत ही बुरा लगा एड को अप इस टाउन को फिर से बनवाना था इसी वज़य से उसने अपने जो सब फ्रेंज थे इन से मदद ली जो सरकस का master था यह भी अमेर था उसके बाद उसका वोस्तित का friend जो poet है यह भी अमेर था इन सब की मदद लेकर उसने एक trust ली और पूरे टाउन को buy कर लिया इससे जो टाउन है ये फिर से सही से बन सकता है लास्ट घर बचा हुआ था तो उसे खरीदने जब हो गया तो ये लड़की वहा थी इसने एड से कहा कि वो ये हाउस बेजना नहीं चाहती इसने बातों बातों में इसे पता चला कि जो स्पेक्टर में जो छोटी लड़की थी जिसने उसे कहा था कि वो उसे पसंग करती है ये वही लड़की है इसका दिल तूट चुका था अब ये दोनों एक दूसरे से फिर से मिल गए है उसे खेती है कि प्लीज यहाँ से चले जाओ जब एडवास से जा रहा है तो इस घर का डोड तोट जाता है अब इस घर को सही करना एड का प्रोजेक्क बन जाता है अगर टेड़ा होता है तो अपने monster friend से वो help लेता है इसे वो सही से करता है इसे pet वेग़ा करता है और पूरी घर की मरमत कहा देता है जब इस लड़की को help कर रहा था तभी इन दोनों में नजदी के आ गए इसे kiss करने वाली थी पर Edd ने उसे रोक लिया Edd ने कहा था कि वो अपने wife से बहुत ही प्यार करता है वो इसके साथ affair नहीं कर सकता Edd जब जा रहा था तब इस लड़की ने उसे जो Will थी वो वापस कर दी इसके बाद बहुत सारा टाइम गुजर गया और जहाया लड़की रहती थी यह वीज़ बन गई जहां से स्टोरी स्टार्ट हुई थी यही पर यह खतम हो गई बैचारा Will यहां बहुत ही disappointed हो जाता है जिस तरह से उसके फादर उसे कुछ भी सच स्टोरी नहीं बताते उसी तरह से उसे लगता है कि यह औरत भी इसी तरह से जलाव दे रही है Will जब घर पर आता है तो उसे पता जलता है कि उसके फादर को फीसे स्टोक आ चुका है अब इसके फादर मरने वाले है Will अपने फादर से लास्ट बात करने के लिए आता है इस हॉस्पिटल में जो दॉक्टर होता है यह Will से बात करता है ये विल से वुशता है कि कya तुमें पता है कि तुम कैसे born हुए थे विल कहता है कि मेरे father ने मुझे कभी सच्छा ये बता ही नहीं है डॉक्टर कहता है कि तुम्हारी mother pregnant थी पर तुमारे father जॉब के लिए बाहर गए थे तुम जब born हुए थे तब ये यहाँ नहीं थे दॉक्टर फिरू उसे समझाता है तुम्हेरे फादर ने तुम्हें जो स्टोरी बताई होगी बहुत ही एडवेग्टरस होगी अगर यह स्टोरी जैसी है वेसे अगर उस defines बता दी थे तुम्हें मज़ा नहीं आता तुम कैसे जन्में थे इसकी स्टोरी अब तुम्हें हमेशा से याद रहेगी डॉक्टर कहता है कि अगर मुझे दो वर्जन्स में से चूस करना होगा तो मैं फिक्शन वाला वर्जन ने चूस करूँगा विल फिर इस पर सोचने लग जाता है इसके फादर फिर उट जाते है इसके फादर उसे बोलते हैं कि अब मैं कैसे मरने वाला हूँ इसकी स्टोरी तुम मुझे सुनाओगे विल को पता चल जाता है कि उसके फादर उसे क्या खहना चाते थे इसके फादर मरने वाले हैं यह बहुत difficult चीज है, life में इस तरह से बहुत सारी difficult चीज़ों से आपको घुजरना पड़ता है, इसे आप किस तरह से interesting बना सकते हो, इसे किस तरह से positively आप देख सकते हो, इसका एक ही वे है कि इसे एक fictional story में convert कर दे, इसके father अब किस तरह से मनने वाले है और इनका funeral वेगरा किस तरह से होगा, इसके एक fictional story बना कर विल उनने सुनाना start कर देता है, यह अपने father को कहता है कि एक दिन अचनक से तुम उट गए और अच्छे होगे, होस्पिटल में हमें सब लोग रोकना चाते थे, पर हम कभी भी नहीं रुके, हम वहाँ से भागते भागते गाड़ी में ब बहुत कम हो चुका था, जब हम रिवर के पास आये, तो सब आपके friends वहाँ थे, यानि कि circus का master, Korea में जो twins लड़किया उसे मिली थी, ये लड़किया, जो poet था वो, और उसका master friend तो यह है, जो सब लोग Ed को जान दे थे, वो सब यहाँ थे, यह हसी खुशी उसको chair कर रहे थे Will फिर अपने father को river के पास ले कर आया, जब पानी में अपने father को उसने डाला, तो उसके father fish बन गए, एक बड़े से fish वो बन गए है, यही वो story खतम कर देता है, यह अपने father को कहता है, कि जो तुम हमेशा से थे, वो तुम बन गए, इतने बड़े आप fish है, तो आपको कोई प परेशान होते है, यह डर रहे होते है, पर उनका son यानि की will जब इन्हें इस story सुनाता है, तो अब यह chain से मर जाते है, अब हमें Ed का funeral दिखाया जाता है, इस funeral में सब लोग आते हुए में दिखते है, सरकस का master, twin और वो monster, यह सब वहाँ आ चुके है, अब हमें reality में वो case से यह सब दिखता है, Ed ने story में हमें बताया था, कि यह जो twins थी, एक दूसरे से जुड़ी हुई थी, पर यह reality में वैसा नहीं था, actual में twins थी, और हमेशा एक दूसरे के साथ वो रहती थी, इसी वज़े से उसने fiction में एक दूसरे से जुड़ी हुई थी, यह उसने बता दिया जो monster story में उसने बताया था, वो इतना बड़ा सा monster नहीं था, यह सिर्फ बहुत ही heightened आदमी था, यानि कि Ed ने जो reality थी, उसको सिर्फ exaggerate करकर बताया था, हमें दिखता है कि Will को भी बच्चा हो चुका है, जो stories उसके father जिस तरह से उसे बता दे थे, उसी तरह से वो भी stories अपन हमें लोग stories में याद रखे, तो हम अमर हो जाते हैं, इस movie में, जो भी life हमें जीनी है, एक adventurer की तरह हमें जीनी चाहिए, एक message दिया जाता है, कितने भी पूरे time में आप रह रहे हो, तो भी आप अच्छे से जी सकते हो, इसे आप interesting मैना सकते हो, बहुत ही अच्छी movie थी, औ और आप अपने आपका ख्याल रखिये,